राजधानी ranchi के सड़क पर इस वक्त adivasi sangathan के लोग उतरे हैं। आप देखिए ये पुतला है और इस पुतले में बीजेपी नेत्री और पूर्व आई ए एस की पत्नी seema patra की तस्वीर जो है वह लगी हुई है और लगातार जो है कड़ी कार्रवाई की मांग की जा रही है। आप देखिए ये राजधानी ranchi के अरगोड़ा चौक से ये तस्वीर आप देख रहे हैं कि किस तरह से लोगों में जो है भारी आक्रोश है। क्या बोलना चाहेंगे, क्या मांग कर रहे हैं आप लोग?
हम लोग मांग करते हैं कि seema patra को कड़ी से कड़ी सजा मिलना चाहिए, ताकि आगे किसी प्रकार का कोई भी इस तरह का काम करने से दस वर्षों से।
बिल्कुल देखिए ये seema patra जो पूर्व आई ए एस की पत्नी है और बीजेपी में थी पहले, बीजेपी पार्टी ने इन्हें निष्कासित कर दिया है। उनके घर में सुनीता नाम की एक महिला काम करती थी और उन्हीं को प्रताड़ित करने का आरोप इन पर लगा है और उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है। और ये खबर जैसे ही बाहर निकल कर आई और उसके बाद ये तमाम adivasi sangathan के लोग आप देखिए ये सड़क पर उतरे हैं और लगातार विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। और ये तस्वीर आप ranchi के अरगोड़ा चौक से दिखा रहे हैं कि देखिए महिलाएं भी हाथों में जो है पोस्टर लेकर ये निकली हैं और लगातार मांग कर रही हैं कि seema patra पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाए। क्या बोलना चाहेंगे?
आज जो हमारी बहन के साथ जो घटना घटी है बहुत ही निंदनीय है। इस तरह की घटनाएं आए दिन हमारी बहनों के साथ होता है, जो कि बंद होना चाहिए। सरकार अपनी आंखें खोले और हमारी महिलाओं के लिए सुरक्षा व्यवस्था कड़ी से कड़ी करे।
आ, एक तरफ बीजेपी डींग डींग हाँक रही है कि आदिवासी हमारे माननीय राज्यपाल महोदय द्रौपदी मुर्मू को बनाए, उसका बड़ी बड़ी डींगें हाँक रही है। और दूसरी तरफ मन, उसका मनसा दिख रहा है बीजेपी का कि किस तरह से आदिवासियों को वो लोग एक जानवर की तरह समझते हैं। सिर्फ आदिवासियों को आदिवासियों का जंगल जल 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 जंगल जमीन से उनको मतलब है और आदिवासियों के बारे में बीजेपी नहीं सोचती है। इस कांड से पूरा ये दिखता है कि आर एस एस का मंसूबा क्या है और आदिवासियों के बारे में कितना सोचता है।
तो ये आप देख सकते हैं कि seema patra का जो है पुतला बनाया गया है और इसमें लिखा गया है कि बीजेपी नेत्री। आप सबों को पता है कि seema patra के घर में एक महिला जो है काम कर रही थी और उन्हें प्रताड़ित किया गया था। और क्या क्या मांग कर रहे हैं आप लोग?
हम लोग की मांग यही है कि जो seema patra है उसको जोरदार सजा दे, सिर्फ लिपा पोती नहीं किया जाए और पीड़िता को पच्चीस लाख का मुआवजा दिया जाए।
देखिए, आज हम लोग सुनीता खाखा के लिए सड़क पर उतरे हैं और ये महिला अत्याचार जो प्रताड़ना जो उनके साथ हुई है उसे हम लोग कतई बर्दाश्त नहीं करेंगे। और इस तरह का जो भाजपा नेत्री के द्वारा किया जाना, जो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नारा लगाकर बाहर भाषण देते हैं और अपने घर में प्रताड़ित करते हैं महिलाओं को, तो वो महिला की दुश्मन है और उस दुश्मन को इस धरती में रहने का कोई अधिकार नहीं है। और मैं jharkhand बार एसोसिएशन से भी कहना चाहूँगी कि उनके लिए कोई भी अधिवक्ता खड़ा ना हो केस लड़ने के लिए, सीमा पात्रा के लिए। अगर कोई अधिवक्ता खड़ा होता है तो हम लोग उनके खिलाफ भी आंदोलन करेंगे। उनके लिए कोई भी अधिवक्ता नहीं होना चाहिए। हम लोग पूरा विरोध करते हैं और जब तक उनको सजा नहीं होगी तब तक हम लोग इसी तरह सड़क पर आंदोलन करते रहेंगे।
मांग क्या है? बस गिरफ्तारी हो चुकी है। बिल्किस बानो के अपराधियों की तरह इनको छोड़ ना दिया जाए, संस्कारी बोल के माला पहना के लड्डू खिला के इनको वापस ना ला लिया जाए, इनको सही सजा दी जाए। और ये डर भी लग रहा है कि भाजपा और आर एस एस का राज अगर आ गया तो क्या आदिवासियों और दलितों का यही स्थिति करेगी सरकार?
तो आप लोग मांग कर रहे हैं कि सजा हो चुकी, गिरफ्तार तो हो ही गई है।
बिल्कुल सजा हो, लेकिन डर ये भी है ना भाई कि दो हज़ार के दंगों दो हज़ार दो के दंगों के बिल्किस बानो के अपराधियों को जिस तरह से छोड़ दिया गया है, कहीं इनको भी कल छोड़ ना दिया जाए। इसलिए सजा पुख्ता हो, क्योंकि इन्हीं के राज में न्याय है। दो हज़ार दो के सारे केसेस बंद कर दिए गए हैं, कोई गारंटी नहीं है नरेंद्र मोदी सरकार का। सीमा पात्रा को कल लड्डू और माला खिला के वापस ना ले आए ये लोग। तो अरे भाई, यहाँ हेमंत सरकार की सरकार है ना, सुप्रीम कोर्ट केस जाएगी तब।
यहाँ तो hemant soren की सरकार।
बहुत मतलब ये कोई कहा नहीं जा सकता जितना ख़राब ये घटना है। शर्मिंदा है हमें, समाज के तौर पर शर्मिंदा है कि एक सड़े हुए समाज में ऐसी घटना हो रही है जहाँ नहीं कुछ नहीं कह सकते हम, ये जितनी ख़राब घटना है हम कुछ कह ही नहीं सकते, कभी विवरण नहीं कर सकते जितनी ख़राब घटना है।
ये घटना आज की नहीं है, भाजपा द्वारा प्रेरित किया गया घटना है। भाजपा ने पूरे देश भर में रेपिटो रेपिस्टों को जिस तरीके से सम्मान कर रही है और जिस तरीके से शोषण कर रही है, उसी का नतीजा और भाजपा के लोग आ, काम करने वाली महिलाओं के ऊपर जिस तरीके से हमला किया है, इसको नकारा नहीं जा सकता। और हम मांग करते हैं कि ये सीमा पात्रा को आजीवन कारावास हो और जो सीमा आ, सीमा खा, आ, सुनीता खाखा है, सुनीता खाखा को कम से कम दस लाख रुपया का मुआवजा देने की बात हम मांग, मांग करते हैं। और jharkhand सरकार से ये मांग करते हैं कि तुरंत ही महिला आयोग को चालू करके इस इस मामले को महिला आयोग के अंदर लाया जाए। और jharkhand के jharkhand के बार एसोसिएशन से हम मांग करते हैं कि सीमा पात्रा के केस को jharkhand ranchi में नहीं लाया जाए, क्योंकि उसको जिंदगी भर जेल में रखा जाए। और जिस तरीके से उसके अंदर आदिवासियों के प्रति घृणा है, भाजपा के लोगों को आदिवासियों के प्रति घृणा है, वो सामने दिख रहा है।
कि आज तो हैवान का हम लोग पुतला दहन किए हैं और ये हैवानियत है। ये इंसान के शक्ल में जो हैवान इस समाज में रह रहे हैं, कहीं ना कहीं समाज के लिए एक बहुत बड़ा खतरा है। ऐसे लोगों को जेल के सलाखों के पीछे तो होना ही चाहिए।
और ऐसे लोगों को सख्त से सख्त सजा मिलना चाहिए ताकि समाज में ऐसे ऐसे कुकृत्य जो है दोबारा पुनरावृत्ति ना हो। हम जब कल रिम्स में मिलने के लिए गए और जब हम सुनीता खाखा के पूरे व्याख्यान को सुने, जिस तरीके से उन्होंने मार्मिक रूप से अपने सारे चीज़ों को बताया कि किस तरीके से उनको प्रताड़ित किया जाता था, उनको कमरे में बंद किया जाता था और कमरे में बंद करके रॉड से मारा जाता था और तरी तरीके से टॉर्चर किया जाता था, यहाँ तक कि मूत्र भी उनको पिलाने का काम किया जाता था। ये तो बहुत दुखदाई है। और आज के इस भारत में जो कि पूरे स्वतंत्र हैं हम, ऐसे घटना को हम सोच के भी डर लगता है। और ऐसे इंसान को हम चाहते हैं कि रॉड से वो मारने का भी प्रयास की है, अटेम्प्ट टू मर्डर है, तो तीन सौ सात के तहत उनके जो है मुकदमा दायर होना चाहिए और उनको जो है सख्त से सख्त सजा मिलना चाहिए, क्यों क्योंकि उन्होंने मारने का प्रयास किया है। और साथ ही साथ S T S C act जो है, जिस तरीके से आदिवासी महिला को उत्पीड़न करने का काम किया है, उनके साथ सख्त कार्रवाई होनी चाहिए।
विवेकानंद विद्या मंदिर स्कूल एक C B S E affiliated English medium coed school है। हम शिक्षा के साथ संस्कार देते हैं।
The follow up dot in. Like, share, and subscribe. w w w dot the follow up dot in.